स्वागत नहीं करोगे हमारा। So welcome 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 everyone to this amazing session, जिधर अपन क्या करेंगे आज, आज अपन AS 26 का मीठा मीठा प्यारा प्यारा क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे सर। किसका? AS 26 का। Okay, intangible assets. But before I start the revision please दो चार बातें मेरी सुन लेना। सबसे पहले जब अपन रिवाइज करेंगे तो हम मीठे मीठे सिर्फ कंसेप्ट रिवाइज नहीं करेंगे, हम मीठे मीठे के साथ साथ प्यारे प्यारे क्वेश्चन भी रिवाइज करेंगे। सर अच्छा, कंसेप्ट विद क्वेश्चन का रिवीजन है, हाँ। तो अब जब मैं रिवाइज वगैरह करूंगा तो मैंने ये मस्त वाले बोर्ड नोट्स लिखाए थे क्लास के अंदर, जिसमें मैंने कंसेप्ट भी लिखा रखे, क्वेश्चन भी लिखा रखे। तो क्या करना, डाउनलोड करना है तो कहाँ से मिलेंगे? मेरे Telegram channel से, जिसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। और अगर रिवीजन वगैरह अच्छे लग रहे तो अकेले मत देख के बेनिफिट लेना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना, ठीक है। मतलब मेरे लिए तो वही मोटिवेशन फैक्टर है भाई, मुझे क्या मोटिवेशन है डालने का यूट्यूब पे फ्री में रिवीजन, बराबर। तो तुम बस अपने दोस्तों से शेयर करना, पसंद आए तो लाइक वगैरह कर देना, कमेंट कर देना बस, ठीक है। चलो तो without wasting any time let's start the revision of cute cute AS 26 intangible assets in 3 2 1 and go. सबसे पहले नंबर AS 26, नाम Intangible असेट। सबसे पहला पॉइंट अपन ने क्या पढ़ा था? अपन ने पढ़ा था डेफिनेशन। डेफिनेशन किसका? एक ही डेफिनेशन Intangible असेट का। क्या बोलता है वो? बोलता है intangible asset is a identifiable non monetary asset without physical substance held for use. चलो एक एक को डिकोड करने का ट्राई करते हैं। आइडेंटिफाइबल का मतलब क्या होता है? वो बोलता है दो कंडीशन हम देंगे, दो में से कोई भी एक मीट करना है, अगर एक भी मीट का तो आइडेंटिफाइबल है। क्या है वो दो कंडीशन? पहला, if it can be separately sold from other assets. इसका मतलब सपोज मेरे साथ बैलेंस शीट में सॉफ्टवेयर है, इन्वेंट्री है, पीपीई है, टेलीकॉम लाइसेंस वगैरह है। अब मुझे बताओ क्या ये सॉफ्टवेयर है, क्या मैं ये अलग से बेच सकता हूं क्या? मतलब बिना किसी दूसरे असेट को बेचे क्या ये अलग से बिक सकता है क्या? If the answer is yes, ये अलग से बिक सकता है, तो ये आइडेंटिफाइबल है, पहला। Second, if it arises from a separate legal contract. मान लो ये जो लाइसेंस है ये मुझे गवर्नमेंट ने दिया है, सपोज मैं, अ, रिलायंस टेलीकॉम हूं और गवर्नमेंट ने बोला है कि फाइव जी का लाइसेंस आपको दिया टेन ईयर्स के लिए, तो ये लाइसेंस कहां से मिला मुझे? गवर्नमेंट से मिला, मतलब ये एक लीगल कॉन्ट्रैक्ट में मिला है मुझे। तो अगर आप असेट को सेपरेटली बेच सकते हो या फिर if any intangible arises from a separate legal contract, दोनों में से कोई भी एक मीट किया तो आप बोलोगे आइडेंटिफाइबल है, पहला। सेकंड बोलता है नॉन मॉनेटरी असेट। अब ये नॉन मॉनेटरी क्या होता है? ये वैसे ए एस इलेवन में डिफाइंड है फॉर्मली, बट आसान भाषा में समझने का ट्राई करेंगे। मतलब तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप कैश बैलेंस की बात करोगे, डेटर्स की बात करोगे, तो इनका क्या होता है, जितना बैलेंस दिख रहा है उतना आपको एग्जैक्टली पैसे में मिलने वाला है, रोकड़े में मिलने वाला है उतना आपको एग्जैक्टली। बट Intangible के अंदर सपोज दिख रहा है वैल्यू पांच लाख, तो इस Has anyone promise to give you this amount in cash? नहीं, बराबर। आपको इससे ज्यादा बेनिफिट भी हो सकता है, इससे कम बेनिफिट भी हो सकता है, but intangible are not realisable in cash. इसका आपको कोई रोकड़ा देने वाला नहीं है। हाँ, आप बोलोगे सर मैं बेच के पैसा ले सकता हूँ, बेचोगे तो पैसा कम ज्यादा मिल सकता है, एग्जैक्टली 5 लाख नहीं मिलेगा, बराबर। तो जहाँ जिस वैल्यू पे वो दिख रहा है, शायद आपको इससे बेनिफिट ज्यादा मिले, शायद कम मिले। बेचने जाओ तो पैसा कम मिले, ज्यादा मिले, पॉसिबल है। उसको बोलते हैं नॉन मॉनेटरी एसेट। मतलब इसका जितना वैल्यू दिख रहा है उतना आपको बेनिफिट शायद ना मिले, नॉन मॉनेटरी। और अगर फॉर्मल डेफिनेशन देखो तो it is not realisable in fixed और डिटर्मिनेबल यूनिट्स ऑफ करेंसी या फिक्स्ड और डिटर्मिनेबल अमाउंट, मतलब एग्जैक्टली इतना अमाउंट आपको शायद नहीं मिले, उसको बोलते हैं नॉन मॉनेटरी होना चाहिए। बट डोंट वरी, डिटेल में अपन ए एस इलेवन में पढ़ेंगे। उसके अलावा विदाउट फिजिकल सब्सटेंस, भाई सब्सटेंस नहीं है तभी तो इंटेंजिबल है ना, अगर सब्सटेंस होता तो तब तो टेंजिबल हो जाता। उसके बाद हेल्ड फॉर यूज, यूज कर रहे हो तभी वो इंटेंजिबल है। अच्छा, एक और चीज मैंने यहाँ लिखाई थी, अगर सपोज इंटेंजिबल आप यूज नहीं कर रहे हो, it is held for sale in ordinary course of business, तो फिर वो इंटेंजिबल नहीं, फिर वो ए एस टू की इन्वेंट्री बन जाएगी, ध्यान रखना, बराबर। ये आपने डेफिनेशन देखा था। उसके बाद मैंने आपको एक गाइडेंस सिखाई थी, guidance on asset that incorporates both tangible and intangible elements. एक ऐसा असेट जिसमें टेंजिबल एलिमेंट भी है, इंटेंजिबल एलिमेंट भी है। एग्जांपल, सपोज आपने सॉफ्टवेयर खरीदी, सीडी में आई, अब सीडी तो टेंजिबल है ना, सीडी को यू कैन फील, बट उसके अंदर के सॉफ्टवेयर को यू कांट फील। तो अब इसको बोलते हैं an item which has both elements. तो इस केस में मैं किसको रिकॉर्ड करूँ, सॉफ्टवेयर को रिकॉर्ड करूँ कि सीडी को रिकॉर्ड करूँ? तो वो बोलते हैं जिस which is the more significant element. यहाँ पैसा आपने किसके लिए दिया रहेगा, you have paid the money for software, तो आप ए एस 26 के हिसाब से रिकॉर्ड करना। Second, computer machine purchased incorporating software, computer वगैरह खरीदते हैं उसमें भी सॉफ्टवेयर आता है ना, बट यहाँ आप मेजोरिटी पैसा किसका दे रहे हो, कंप्यूटर का दे रहे हो, तो you will record at A S ten P P ऐसा। तो ये डेफिनेशन और कुछ बेसिक, अ, गाइडेंस वगैरह था। उसके बाद सेकंड पॉइंट रिकग्निशन क्राइटेरिया, इसमें ना ए एस 26 में काफी सारे पॉइंट्स ए एस टेन की तरह है, तो ये चैप्टर ए एस टेन के बाद ही करना, ध्यान रखना, ठीक है। तो recognition criteria same as A S ten, future economic benefit और cost can be measured reliably. उसके बाद आएगा measurement, initial measurement at cost, यहाँ सब्सिक्वेंटली एट कॉस्ट पे होता है, ठीक है। देखो ए एस टेन में क्या था, इनिशियली कॉस्ट पे होता था, बट ए एस टेन में सब्सिक्वेंटली के दो मॉडल थे, कॉस्ट और रिवैल्यूएशन। यहाँ नहीं है, यहाँ एक ही मॉडल है दोनों जगह पे। इनिशियली मतलब डे वन पे भी कॉस्ट पे रिकॉर्ड करना है, सब्सिक्वेंटली मतलब ईयर एंड पे भी कॉस्ट पे रिकॉर्ड करना है, है ना। यहाँ लव और अरेंज वाला कंसेप्ट नहीं है, लव कर ले अरेंज कर ले, यहाँ सब अरेंज मैरिज ही है। हाँ सर आप समझ आया। एनीवेज, अब इनिशियल मेजरमेंट कॉस्ट का मतलब क्या होता है, तो आपको देखना पड़ेगा आपने असेट एक्वायर कैसे किया है, या तो आपने खरीदा रहेगा परचेज, या फिर एक्सचेंज में एक्वायर किया रहेगा, या फिर अमालगमेशन में एक्वायर किया रहेगा, या फिर खुद जनरेट किया रहेगा, या फिर गवर्नमेंट ग्रांट में एक्वायर किया रहेगा। अगर आपने असेट खरीदा है तो इसके कॉस्ट में क्या क्या आएगा, purchase price less trade discount and rebates, add a non refundable taxes, मतलब रिफंडेबल है तो कंसिडर मत करना, add all the directly attributable expenses, यहाँ वो डीकमीशनिंग वगैरह कुछ नहीं है, ठीक है। मतलब इसकी कॉस्ट कैसे निकलेगी, exactly same as A S ten, तो इसलिए बोला ए एस टेन पढ़ के आना, जो ए एस टेन वाली चीजें वापस रिपीट नहीं करेंगे अपन। उसके अलावा सर कॉस्ट में क्या क्या चीजें नहीं आएगी, वो भी सेम एज ए एस टेन है।
ठीक है। अच्छा, ए एस टेन की रिवीजन भी है यूट्यूब पे जाके देख लो। हाँ, अगर सर एक्सचेंज में एक्वायर किया तो सेम एज ए एस टेन। याद है ए एस टेन में क्या था, थोड़ा याद दिलाऊं आपने को पहले देखना पड़ता है ट्रांजैक्शन में कमर्शियल सब्सटेंस है या नहीं है। अगर कमर्शियल सब्सटेंस है तो तीन प्रेफरेंस है। पहला preference fair value of asset given up, वो नहीं है तो fair value of asset acquired, वो भी नहीं है तो carrying amount of asset given up. अच्छा, अगर ट्रांजैक्शन में सब्सटेंस नहीं है तो एक ही प्रेफरेंस है, carrying amount of asset given up. हाँ सर याद आ गया, अरे हाँ हाँ मिरेकल याद आ गया, हाँ वही है बस। उसके बाद मजा इधर है, ये इंपॉर्टेंट है, asset acquired in amalgamation. What is the meaning of this? अगर आपको याद नहीं तो मैं आपको याद दिलाता हूँ इसमें क्या था। आप एक चीज अज्यूम करना, यहाँ एक सेलिंग कंपनी होती है, सपोज मुक्कू लिमिटेड, मुकेश अंबानी की कंपनी मुक्कू लिमिटेड। तो जब ये कंपनी बेचेगा तो ये मेरे से कुछ तो पैसा मांगेगा। तो सपोज इसकी कंपनी मैं खरीद रहा हूँ एके, तो एके विल पे सम पीसी, और पीसी देकर, पीसी मतलब परचेस कंसिडरेशन देकर क्या मिलेगा उसको, उसको सारे नेट असेट्स मिल जाएँगे एट फेयर वैल्यू, ठीक है। ऑफकोर्स कभी-कभी मैं पीसी एक्स्ट्रा देता हूँ, क्यों दिया एक्स्ट्रा? फॉर गुडविल। तो यहाँ दो चीजें, सबसे पहला जब मैं मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखना, caaakashkandoi के पॉइंट ऑफ व्यू से, जब मैं सामने वाले कंपनी के सब कुछ एक्वायर करता हूं तो उसमें मैं इंटेंजिबल्स भी एक्वायर कर रहा हूं। कौन से वैल्यू पे एक्वायर करना है आपको? सबसे पहले सब कुछ फेयर वैल्यू पे एक्वायर करना है। सेकेंड चीज, जब आप कोई भी एक्स्ट्रा पैसा देते हो कंपनी के नेट असेट्स के ऊपर आपने पैसा दिया, तो क्यों दिया? गुडविल के लिए, क्योंकि ऐसा पॉसिबल है ना इस मुक्कू लिमिटेड की मार्केट में गुडविल होगी, इसलिए आपने एक्स्ट्रा पैसा देने को रेडी हो गए, तो वो गुडविल भी आप रिकॉर्ड करोगे, ध्यान रखना। तो मैंने आगे एक चीज भी बताई है, purchase goodwill is always record, इसको बोलते हैं परचेज गुडविल, क्योंकि अमालगमेशन में राइज हुआ है। परचेज गुडविल हमेशा रिकॉर्ड होता है, सेल्फ जनरेटेड रिकॉर्ड नहीं होता है, वो मैं नीचे डिस्कस करूँगा, बट ध्यान रखना। ये दो पॉइंट है इसके अंदर, इंटेंजिबल एक्वायर्ड इन अमालगमेशन, तो अमालगमेशन में एक्वायर किया तो फेयर वैल्यू पे टेक ओवर करना, सेकंड डिफरेंस रहेगा गुडविल में जाएगा। इसकी काफी सारी बातें ए एस फोर्टीन अमालगमेशन में भी होती है, मैंने सिर्फ रेलिवेंट काम की बातें की इधर, ठीक है। उसके बाद इंटरनली जनरेटेड इंटेंजिबल असेट, इसका मतलब जैसे पीपीई में होता था सेल्फ कंस्ट्रक्टेड असेट, यहाँ सेल्फ कंस्ट्रक्टेड नहीं बोलते, यहाँ क्या बोलते हैं? इंटरनली जनरेटेड। तो सबसे पहले वो बोलता है अगर आपने इंटरनली जनरेटेड गुडविल किया है, खुद गुडविल जनरेट किया है, तो इसको आप एज अ असेट रिकॉर्ड नहीं कर सकते। क्यों? ये सबसे पहले आइडेंटिफाइबल नहीं होता है। क्यों नहीं होता आइडेंटिफाइबल? आइडेंटिफाइबल में दो चीजें थी। सबसे पहले can it be separately sold, खुद का गुडविल आप कभी अलग से नहीं बेच सकते। Second, did it arise from a legal contract, जो खुद का गुडविल है इंटरनली जनरेटेड गुडविल, वो किसी लीगल कॉन्ट्रैक्ट में अराइज नहीं हुआ है, that is why it is not identifiable, पहला, इसलिए आप रिकॉर्ड नहीं करते। सेकंड रीजन, इसकी आप कॉस्ट मेजर ही नहीं कर सकते ना। देखो किसी भी इंटेंजिबल को रिकॉर्ड करने के लिए कॉस्ट मालूम होनी चाहिए। अब खुद का गुडविल जनरेट करने में खर्चा कितना लगेगा कैसे मालूम पड़ेगा? नहीं मालूम होता, इसलिए आप इसको रिकॉर्ड नहीं कर सकते, बराबर। तो अब मैंने इधर समरी दे दिया नीचे एक कि गुडविल दो तरह का होता है, एक होता है जो आपने खुद जनरेट किया, कभी रिकॉर्ड मत करना, दो रीजन आपको ऊपर बताए। बट अगर परचेज गुडविल है जो अमालगमेशन में आया, याद है ज्यादा पीसी दिया तभी आया, उसको आप रिकॉर्ड कर सकते हो क्योंकि वो आइडेंटिफाइबल भी है। सर वो कैसे आइडेंटिफाइबल है? जो परचेज गुडविल है, मैं बोलूं it has arise from a legal contract of amalgamation, और सेकंड इसकी कॉस्ट मेजरेबल है। कैसे मेजरेबल है? जितना ज्यादा पीसी दिया उतनी आपकी गुडविल हो गई, तो मा-, मालूम है ना कितना अमाउंट होगा गुडविल का, इसलिए तो इसलिए आप परचेज गुडविल को रिकॉर्ड करते हो।
उसके अलावा अगर गुडविल छोड़ के कोई दूसरे Intangible असेट्स है उसका क्या करना है, उसको दो फेज में बांट देना, पहला research फेज, दूसरा डेवलपमेंट फेज। research फेज में किया गया सारा खर्चा जाएगा पीएनएल के अंदर, डेवलपमेंट फेज का सारा खर्चा आप कैपिटलाइज कर सकते हो। लेकिन हमको मालूम कैसे पड़ेगा डेवलपमेंट फेज शुरू हो चुका है सर? तो डेवलपमेंट फेज शुरू होने के लिए हम छह कंडीशन चेक करते हैं, आपको याद करना है, एग्जाम में आ सकता है। छह कंडीशन क्या है? सबसे पहले टेक्निकल फीजिबिलिटी ऑफ कंप्लीशन, दूसरा इंटेंशन टू कंप्लीट, तीसरा एबिलिटी टू यूज और सेल द Intangible, चौथा अवेलेबिलिटी ऑफ एडिक्वेट रिसोर्सेज, पांचवा how it will generate future economic benefits, और छठा cost can be measured reliably. ये छह कंडीशन जिस दिन मीट हुआ उस दिन से development phase begins. Development phase शुरू हुआ, आप खर्चा कैपिटलाइज कर सकते हो। अब याद कैसे रखे, इसकी एक शॉर्ट ट्रिक बताई थी मैंने, पहले दो कंडीशन कंप्लीशन को लेकर है, बाकी के दो शुरू होते ए से, है ना, और बाकी के दो है आपके recognition criteria, F E Bs and cost can measured reliably. तो वैसे याद रख सकते हो आप, ध्यान रखना all six are to be met, ठीक है। तो ये था regarding internally generated intangible asset other than goodwill. उसके अलावा एक आपको मैंने समरी दिया था फॉर एमसीक्यूज, कुछ Intangible अगर इंटरनली जनरेट किए तो इसको आप रिकॉर्ड नहीं कर सकते, जस्ट लाइक गुडविल, जैसे गुडविल आपने खुद जनरेट किया कांट रिकॉर्ड ना, वैसे ही ये भी Intangible ऐसा कुछ और तीन चीज की लिस्ट है जिसको अगर आपने खुद जनरेट किया you can't record, brand, customer database and publishing titles and mastheads. Sir ये क्या होता है पब्लिशिंग टाइटल्स? अरे आपने देखा मैगजीन के टाइटल्स होते हैं, न्यूज़पेपर की हेडिंग्स होती है, जो इंसान खुद बनाता है वो उसके लिए तो असेट ही है, but you can't record it because बनाने में खर्चा कितना लगा मालूम नहीं है ना। तो जस्ट लाइक गुडविल, इन तीनों को भी आप खुद जनरेट करोगे तो रिकॉर्ड नहीं कर सकते, बट किसी और का परचेज किया तो यू कैन रिकॉर्ड इट, ध्यान रखना, ठीक है। <coughs> उसके बाद है सब्सिक्वेंट मेजरमेंट, यहाँ मैंने बताया सिर्फ एक ही मॉडल है, कॉस्ट मॉडल। उसके बाद सब्सिक्वेंट कॉस्ट इंकर, मतलब एक बार Intangible खरीद लिया, उसके बाद जब फ्यूचर में खर्चे इंकर करोगे उसको क्या करना है? तो अगर सब्सिक्वेंट कॉस्ट का आपको लगता है कि एफईबी मिलेगा तो यू कैन कैपिटलाइज, अगर आपको लगता है एफईबीज नहीं है इसके तो प्रॉफिट एंड लॉस। जैसे फॉर एग्जांपल सपोज आपका सॉफ्टवेयर यूज कर रहे थे, हैंग हो गया, आपने इंजीनियर को बुलाया और रिपेयर करवाया उस सॉफ्टवेयर को, तो ये एफईबी इंक्रीज नहीं कर रहा है, ये जाएगा पीएनएल के अंदर। बट सपोज सॉफ्टवेयर एक्सपायर हो गया, आपने इसकी वैलिडिटी इंक्रीज करवाई पांच साल से, तो इससे आपको एफईबीज मिल रहा है, this you can capitalise example के तौर पे, ठीक है। उसका अगला पॉइंट, पांचवा पॉइंट, इसमें आपको पता है मैंने कसम खिलवाई थी, ऐसे कसम खिलवाई थी बिना क्रॉस वाली कि मर जाएंगे, मिट जाएंगे, लुट जाएंगे, लेकिन कुछ खर्चे को हमेशा प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करेंगे। वो कौन से है? ट्रेनिंग का खर्चा, एडवर्टाइजिंग का खर्चा, स्टार्टअप में होने वाला initial losses, expenditure on relocation and reorganising activities और research फेज वाले खर्चे। ये क्वेश्चन आपको कंफ्यूज करेगा, कैपिटलाइज कर लो, ये कर लो, कुछ नहीं, टच से मस्त मत होना। प्रॉफिट एंड लॉस मतलब प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है। उसके बाद है एमोर्टाइजेशन। कितने मेथड्स है? तीन methods, S L M, W D V, units of production, same like A S ten. उसके बाद एमोर्टाइजेशन पीरियड स्टार्ट कब रहेगा? अवेलेबल फॉर यू जब है तब, एंड कब करना? जब लाइफ खत्म या फिर असेट बेच दिया तब, ठीक है। अब इसमें एक पॉइंट काम का है, useful life of Intangible important है। AS 26 बोलता है कि हम किसी भी इंटेंजिबल की मैक्सिमम लाइफ दस साल ही मानेंगे। ये प्रिजम्पशन है AS 26 का, मैक्सिमम लाइफ दस साल। अच्छा ध्यान रखना, क्वेश्चन में अगर बोला लाइफ चार साल है तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, तो चार साल मानना। बट बोला अगर पंद्रह साल है तो बोले नहीं नहीं हम दस साल ही मानते हैं, पहली चीज। सेकेंड चीज, सर लाइफ टेन के ऊपर नहीं ले सकते कभी भी, ले सकते हो only when company has evidence. अगर कंपनी प्रूव कर सकता है कि इसका बेनिफिट मुझे टेन ईयर से ऊपर मिलने वाला है, then you can assume the life to be more than ten years. But exam point of view से कुछ नहीं बोला है और लाइफ बोल दिया पंद्रह साल, तो बोलना नॉट अलाउड। प्रिजम्पशन है कि दस साल ही मैक्सिमम हो सकती है। उसके अलावा अगर गुडविल है आपके पास परचेज वाला, तो उसकी life as per A S fourteen वो बोलता है पांच साल ही होनी चाहिए। Just remember this, okay. उसके बाद है अगला point, residual value. Normally intangible में सब्सटेंस नहीं होता है तो उसकी कोई रेसिडुअल वैल्यू नहीं होती, तो नॉर्मली कुछ नहीं तो जीरो मान लेना। बट कभी-कभी क्या होता है, आपको अगर किसी थर्ड पार्टी से कमिटमेंट मिला है कि चलो आप हमारे पास ले आना आपका एक्सपायर्ड सॉफ्टवेयर, हम तुमको कुछ तो पैसा दे देंगे, तो उस केस में अगर कमिटमेंट है थर्ड पार्टी से, then you can assume the scrap value to be something, okay. उसके बाद changes in estimate of amortization method, same. अगर amortization method, useful life, residual value change हुआ तो चेंज इन अकाउंटिंग एस्टिमेट मानना, प्रोस्पेक्टिव अकाउंटिंग करना, पुराना कुछ मत चेंज करना। उसके अलावा डी रिकग्निशन मतलब बुक से बाहर करना। किसी भी इनटैंजिबल को बुक से बाहर कब करोगे? जब या तो उसको बेच दोगे या फिर लाइफ खत्म हो जाएगी। अगर बेचोगे तो गेन लॉस होएगा, जाएगा वो प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, बराबर। उसके बाद यहाँ एक और पॉइंट है इंपेयरमेंट का। वैसे इंपेयरमेंट पे अलग से एएस है, बट जितना काम क्या उतना डिस्कस करूंगा। इंपेयरमेंट का मतलब क्या होता है? Decline in the value of asset. अब कभी-कभी आपको असेट्स की इंपेयरमेंट टेस्टिंग करनी होती है, तो ये टेस्ट करने के लिए दो अमाउंट निकालना, पहला कैरिंग अमाउंट, दूसरा रिकवरेबल अमाउंट, बराबर। अच्छा, कैरिंग अमाउंट मतलब क्या? जो बैलेंस शीट में आपकी वैल्यू है उसको कैरिंग अमाउंट बोलते हैं। सर रिकवरेबल अमाउंट मतलब क्या? देखो असेट को यूज करने के दो ही तरीके हैं, या तो यूज कर लो या तो बेच दो, बराबर। तो recoverable amount is higher of use करने पे जो पैसा मिलेगा वो, या फिर बेचने पे जो पैसा मिलेगा वो, दोनों में से which ever is higher. Use करने वाले वैल्यू को बोलते हैं वैल्यू इन यूज, बेचने वाले वैल्यू को बोलते हैं नेट सेलिंग प्राइस। दोनों में से विच एवर इज हायर, क्योंकि देखो अगर मुझे यूज करने से वन लाख फिफ्टी का बेनिफिट है और बेचने पे वन ट्वेंटी का बेनिफिट है, तो, तो मैं यूज ही करेगा ना यार, तो इसलिए बोलते हैं विच एवर इज हायर। तो आप दोनों में से विच एवर इज हायर मानना रिकवरेबल अमाउंट। अब अगर आपकी कैरिंग अमाउंट ज्यादा है और रिकवरेबल अमाउंट कम है, मतलब आपने बैलेंस शीट पे असेट को ओवर वैल्यू करके दिखा रखा है, आपके बैलेंस शीट में वन लाख सेवेंटी फाइव है बट आप उतना रिकवर ही नहीं कर पाओगे, हायर लेने के बाद भी उतना रिकवर नहीं कर पाओगे, तो बुक करना पड़ेगा इंपेयरमेंट लॉस, ठीक है, ध्यान रखना। तो एग्जांपल ले लो, सपोज कैरिंग अमाउंट टू लैक्स है लेकिन रिकवरेबल वन नाइनटी है, तो बराबर आपका दस हजार का इंपेयरमेंट लॉस आएगा, बिकॉज जितना दिख रहा है उतना रिकवर ही नहीं कर पाओगे। बट अगर कैरिंग अमाउंट दो लाख है और रिकवरेबल टू लाख ट्वेंटी है, तो फिर तो इंपेयरमेंट गेन मत बुक करना, there is no concept of impairment gain, या तो इंपेयरमेंट लॉस है या नहीं है, इंपेयरमेंट गेन कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो अगर आपका कैरिंग अमाउंट दो लाख है लेकिन रिकवरेबल टू लाख ट्वेंटी है, तो बोलना there is no impairment loss, ठीक है। अब इसको एग्जाम में मिस्टेक नहीं करो, उसके लिए क्या करना है, देखो कैरिंग अमाउंट पहले लिखा करो, रिकवरेबल बाद में लिखा करो। अगर अमाउंट माइनस करने का पॉजिटिव आता है तो लॉस है, अगर नेगेटिव आता है तो फिर वो लॉस नहीं है, मतलब हिंट दे रहा हूं बस सिंपल, ठीक है। उसके अलावा आपके मन में सवाल पता है क्या आएगा कि सर हमको ये फर्क बताओ, इंपेयरमेंट लॉस और रीवैल्यूएशन में फर्क क्या है? दोनों अलग चीज है, ठीक है। इंपेयरमेंट के अंदर नॉर्मली हम लॉस ही बुक करते हैं, रीवैल्यूएशन में लॉस और गेन दोनों आ सकता है। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, इंपेयरमेंट निकालने के लिए कंपेयर क्या किया? कैरिंग अमाउंट और रिकवरेबल अमाउंट। बट रीवैल्यूएशन के लिए क्या कंपेयर किया? Carrying amount and fair value. तो दोनों अलग चीज है, ध्यान रखना, मर्ज मत करना उसको, ओके। चलो उसके बाद एक और अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स था, अगर आपने इनटेंजिबल एक्वायर किया है बट बदले में पैसा भी नहीं दिया, बदले में कोई असेट भी नहीं दिया, बदले में अपने कंपनी के शेयर्स दिए, बराबर, तो जो इंटेंजिबल आ रहा है उसको कौन से वैल्यू पे रिकॉर्ड करेंगे? तो बोलता है इस केस में fair value of asset acquired या फिर fair value of shares given up, whichever is more clearly evident. कोई क्वेश्चन नहीं है इसके ऊपर, बट कंसेप्ट है तो एमसीक्यू में ध्यान रखना बस, ठीक है। तो ये था आपका कंसेप्चुअली जो अपन ने पढ़ा वो। अब फटाफट से ऐसा पुदक के आएँगे जब मार के क्वेश्चंस पे। अच्छा एक बात ध्यान रखना, मैंने इंटेंजिबल की बातें सब Intangible नहीं, सॉरी इंपेयरमेंट की बातें ऊपर ऊपर से किए, क्यों? अरे अलग से ए एस ए वहां चर्चा करेंगे ना। अभी जब गर्लफ्रेंड से फोन पे बात करोगे तो ऊपर ऊपर से बात करोगे, मेन डिटेल में बात डेट पे जाएँगे तब करेंगे ना भाई। आप समझ आया सर? आ जाओ इधर, फालतू बातें सर <laughs> इधर आ जाओ। अब अपन फटाफट से जो ढंग के क्वेश्चन है वो डिस्कस कर लेते हैं। ध्यान रखना पहली बार में आप सारे क्वेश्चन करोगे, जब रिवाइज कर रहे हो तो जो मैं क्वेश्चन बताऊं उसको पक्का पक्का लिख के प्रैक्टिस करना। पहला क्वेश्चन नंबर वन, इसमें क्या बोला गया सुनना। आपके पास एक इंटेंजिबल था, उसका नाम था नो हाउ, बराबर, बीस लाख का एक्सपेंडिचर था, दस साल की लाइफ थी। अब आप, अब है ना, आपने खरीदा इलेवन में, एटीन तक पहुंच चुके हो, आपने इसको एमोटाइज ही नहीं करा, गलती कर दी। तो इस गलती का अकाउंटिंग वैसे ए एस फाइव में कवर्ड है, ए एस फाइव अपन अब तक पढ़ा नहीं है, बट मैं आपको बता दूं आपने कितने साल तक एमोटाइज नहीं किया, सेवन ईयर्स तक। वो सेवन में से एक साल तो आपका करंट ईयर है, देखो मैंने यहाँ दिखा रखा है आपको, सेवन में से एक साल तो करंट ईयर है और बाकी छह साल आपके प्रीवियस पुराने साल है, बराबर। <coughs> तो जो पुराने साल में एमोटाइज करना भूल गए ना, उसको बोलते हैं प्रायर पीरियड आइटम, बराबर। तो सात साल का एमोटाइजेशन नहीं किया, गलती कर दी ना आपने। करंट ईयर का जो अलग निकालना, करंट ईयर छोड़ के बाकी साल का अलग निकालना, क्यों? तो बाकी साल का जो आया उसको मैं बोलूंगा प्रायर पीरियड आइटम, जाएगा पीएनएल में बट नाम दूंगा प्रायर पीरियड आइटम। और जो करंट ईयर का एमोटाइजेशन है वो अलग दिखाऊंगा, वो जाएगा पीएनएल में एमोटाइजेशन के नाम से, समझे? तो टोटल आपको फोर्टीन लैक्स का एमोटाइजेशन चार्ज करना है जो आपने नहीं किया, ध्यान रखना। सिंपल है, एंट्री वगैरह सिंपल है। उसके बाद इसमें जो बाकी क्वेश्चन एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है, मतलब कभी कभी डायरेक्टली पूछा डिफाइन करो इंटेंजिबल को, एग्जाम में ऐसा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन बहुत रेयरली आते हैं, बट पढ़ लेना एक बार, ठीक है। जो काम का अगला क्वेश्चन है वो है ये इलस्ट्रेशन नंबर नाइन। अब इसमें क्या बोलता है ध्यान से अपन देखते हैं। सबसे पहले अपने को इसके अंदर बोला गया है कि मेरे पास पेटेंट है, पाँच साल की लाइफ है, बट इसमें से हमने एस एल एम फॉलो नहीं किया, ऐसा नहीं किया eighty lakhs divide by five years और सिक्सटीन लैक्स अपन एमोटाइज किया, वैसा नहीं किया। वो बोलता है हमने पहले दो साल टेन लाख पर एनम एमोटाइज किया फॉर द फर्स्ट टू ईयर्स। तो मैंने भी यही किया, देख लो मैंने क्या किया। मैंने बोला एट्टी लैक्स, उसमें से दो साल एमोटाइज का टेन टेन लैक्स, बचा कितना सिक्सटी, और लाइफ कितनी बची है अभी? थ्री इयर्स लाइफ बची है। अब इन्होंने क्या किया, लाइफ रिवाइज कर दी, बोला अभी थ्री नहीं, after two years it was found that it may continue for another five years, तो लाइफ हो गई रिवाइज। मैंने क्या सिखाया था, जब लाइफ रिवाइज होगी तो एमोटाइजेशन विल चेंज प्रोस्पेक्टिवली। जैसे पीपी पे होता है डिप्रिसिएशन, यहाँ होता है एमोटाइजेशन, तो इट विल चेंज प्रोस्पेक्टिवली, ठीक है। बट डिवाइड बाय फाइव मत करना अभी डायरेक्टली ये की तरह, यहाँ आपको निकालना है amortisation in the ratio of cash flows, मतलब जितना बेनिफिट मिलेगा उस रेशियो में निकालना है एमोटाइजेशन। तो यहाँ पता है क्या करना, जब आप ईयर थ्री ऑनवर्ड्स निकालोगे ना amortisation in the ratio of cash flows, तो यहाँ आप बैलेंस कैरिंग अमाउंट पे निकालना है एमोटाइजेशन। सर एट्टी पे क्यों नहीं निकालेंगे? देखो जब तक आपका एस्टिमेट चेंज नहीं हो रहा था आप इस पर निकाल सकते थे, जैसे ही आपके लाइफ का एस्टिमेट चेंज हुआ ना, अब जो भी एमोटाइज होगा वो आपका ये बैलेंस सिक्सटी लैक्स होगा। तो अब जो भी आपको एमोटाइज करना है वो सिक्सटी लैक्स को एमोटाइज करना in the ratio of your cash flows, ध्यान रखना, ये सब मैंने लिख के भी दिया हुआ है इधर, ओके, की पॉइंट here. उसके बाद, अम, इलस्ट्रेशन नंबर टेन बड़ा सिंपल है। इसमें क्या हुआ पता है, ट्वेंटी लैक्स research में अपन इंकर किया है। अब कुछ सालों के बाद कंपनी बोलता है कि नहीं नहीं हमको research नहीं, हमको उसको कैपिटलाइज करना है, नहीं चलेगा, research फेज का खर्चा जाता है पीएनएल के अंदर, ध्यान रखना। उसके बाद इलस्ट्रेशन नंबर इलेवन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन क्या बोलता है, इसमें ना अलग-अलग फेज के खर्चे दिए हुए हैं। अब नीचे आप देखोगे तो क्या बोला है, after completion of phase two development phase चालू हुआ है, फेज टू के बाद, मतलब फेज वन और फेज टू का खर्चा, research फेज का खर्चा जाएगा पीएनएल के अंदर, बराबर, और बाकी जो भी खर्चे वो आपके होंगे कैपिटलाइज। बट डेवलपमेंट फेज में भी सारे खर्चे कैपिटलाइज नहीं होते, जो भी डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल एक्सपेंस है वही कैपिटलाइज होता है। तो फॉर एग्जांपल जैसे ये मेरा फेज वन, फेज टू, ये दो जाएगा पीएनएल के अंदर। उसके बाद फेज थ्री और फोर और फाइव और सिक्स ये सब कैपिटलाइज कर सकते हो, बट देखना खर्चे का नेचर क्या है। जैसे other coding cost this can be capitalised, testing cost can be capitalised, product masters for training materials. अब आप पता है गलती क्या करोगे, आप ये ट्रेनिंग वर्ड पढ़ के बोलोगे ट्रेनिंग का खर्चा कैपिटलाइज नहीं करते। भाई ये इंप्लॉय को ट्रेनिंग नहीं दे रहे हो आप, ये सॉफ्टवेयर की ट्रेनिंग और डेवलपमेंट का खर्चा है। जब सॉफ्टवेयर को ट्रेन और डेवलप कर रहे हो ना, उसको कैपिटलाइज कर सकते हो। ये अगर इंप्लॉय ट्रेनिंग होता तो कैपिटलाइज नहीं कर सकते थे। तो ये, ये प्रोडक्ट मास्टर मतलब सॉफ्टवेयर डेवलप हो रहा है आपका, तो ये कैपिटलाइज कर सकते हो। फिर है पैकिंग कॉस्ट। अब भले ही पैकिंग कॉस्ट डेवलपमेंट फेज में किया है, लेकिन पैकिंग बनाने का खर्चा नहीं है, ये सेलिंग का खर्चा है। सेल बेचने के पहले पैकिंग करके बेचते हो, तो ये आप कैपिटलाइज मत करना, ठीक है। तो ये सब मैं यहाँ लिख के दिया हुआ है, ध्यान रखना प्लीज, ओके। चलो उसके बाद अपने पास था, अ, क्वेश्चन नंबर, इसमें क्वेश्चन नंबर टू अच्छा है, बट ना ये मैंने यहाँ नहीं करवाया, ये मैं आपको AS twenty eight में करवाऊंगा, क्योंकि AS twenty eight में अच्छे से कर पाओगे इंपेयरमेंट वाले चैप्टर में, तो ये है इंपॉर्टेंट, बट मैं वहां रिवाइज करवा दूंगा आपको ये वाला, ठीक है। उसके बाद, अ, इसमें क्वेश्चन नंबर थ्री अच्छा क्वेश्चन है, देख लेना भाई। इसमें क्या हुआ है, इसमें अपने पास Intangible था, पीरियड फिफ्टीन ईयर्स मान के एमोटाइज किया है, अपन ने सीखा था ना, और एविडेंस की कोई बात नहीं की है, तो एविडेंस नहीं है तो गलत किया है, इनको दस साल में एमोटाइज करना चाहिए। अब इन्होंने गलती कर दी है, तो जितना भी आपने कम एमोटाइज किया वो मैंने अमाउंट निकाली। यहाँ देखो कैसे निकाला मैंने, मैंने बोला अगर पहले मैंने थियरी लिखी, देखो एग्जाम में ना हर एज के क्वेश्चन में दो तीन लाइन का ज्ञान देकर आना, पूछे ना पूछे देकर आना, ठीक है, अपने ओन वर्ड्स में, वर्ड टू वर्ड लिखने का जरूरत नहीं है, ठीक है। मैंने बोला आप टेन ईयर्स के हिसाब से एमोटाइज करोगे तो ये कैरिंग अमाउंट बचती फोर्टी एट लैक्स, इन्होंने क्वेश्चन में सेवेंटी टू दे रखी है, तो आपने इतना कम एमोटाइज किया, इतना आपको करना पड़ेगा। अब ये भी हो गया प्रायर पीरियड आइटम, तो जाएगा prior period item to intangible asset. अब आईसीएआई ने इसको प्रायर पीरियड के बदले रेवेन्यू रिजर्व बोल रखा है, बराबर, एक्चुअली ये प्रायर पीरियड होना चाहिए, ठीक है, ध्यान रखना, क्योंकि सिमिलर क्वेश्चन में ऊपर जब गलती की तो प्रायर पीरियड बोला था ना यार, तो ये थोड़ा मिसमैच है, इतना ध्यान रखना, ओके। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर, एकदम शानदार क्वेश्चन, इसको तो फ्लाइंग किसी दे दी, फ्लाइंग किसी सर, सुनो क्या बोलता है। सबसे पहले अपने पास, अम, एक बिजनेस एक्वायर कर रहे हैं अपन पहले केस में, पीसी दिया ट्वेंटी फाइव लैक्स का और नेट असेट आया एटीन पॉइंट सेवन फाइव लैक्स का, तो जितना भी आपने एक्स्ट्रा पीसी दिया है over and above net asset acquired वो गुडविल हो जाएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव लाख। तो पहले आपको आ जाएगा गुडविल, मैं दिखा दूं आपको, इधर आ जाओ, तो पहले आपको आ जाएगा इधर गुडविल, ठीक है, सिक्स पॉइंट टू फाइव लैक्स का। अब मैं बता दूं आपको इन्होंने पूछा क्या है, ईयर एंड की वैल्यूज पूछे Intangible की, ठीक है। तो गुडविल कुछ नहीं बोला तो फाइव ईयर्स में एमोटाइज करना, तो एमोटाइज किया, ईयर एंड की वैल्यू मिल गई। उसके बाद सेकंड पेटेंट एक्वायर किया छह लाख में, लाइफ आठ साल है, तो यहाँ भी सेम किया मैंने, छह लाख में एक्वायर किया, लाइफ आठ साल एमोटाइज किया, ईयर एंड की वैल्यू मिल गई, ठीक है। फिर फ्रेंचाइज एक्वायर किया फोर फिफ्टी लैक्स में, बट सिर्फ फोर फिफ्टी लैक्स नहीं, हम फोर फिफ्टी आज भरेंगे, उसके अलावा एनुअली टेन परसेंट जितना भी रेवेन्यू कमाएंगे उसका भरेंगे। तो ये जो एनुअल फी आप टेन परसेंट भरोगे ना, ये आपके कॉस्ट में कैपिटलाइज मत करना। क्यों? कैपिटलाइज करने के लिए अमाउंट पता ही नहीं है, बिकॉज ये फ्यूचर आउटकम पे डिपेंडेंट है, जितना फ्यूचर में रेवेन्यू कमाओगे उतना आपको भरना है। तो ये जब जब पे करोगे तब तक एक्सपेंस आउट कर देना प्रॉफिट एंड लॉस में, ऐसा। तो आज आप सिर्फ फोर लाख फिफ्टी पे रिकॉर्ड करोगे, लाइफ सिक्स ईयर्स है, तो हमने वही किया है, फोर लाख फिफ्टी पे रिकॉर्ड किया, लाइफ सिक्स ईयर्स है, ठीक है। बट इसमें एक छोटा सा है ना इंपॉर्टेंट पार्ट था, क्या पता है, आप ध्यान से देखो, गुडविल अराइज कब हुआ? जून में। पेटेंट कब आया? अगस्त में। फ्रेंचाइज कब आया? अक्टूबर में। तो सर एमोटाइज तो पूरे ईयर से करना ही नहीं चाहिए था, पार्शियली, जैसे फॉर एग्जांपल ये फ्रेंचाइज छह महीने के लिए आपके पास, तो करंट ईयर में छह महीने के लिए करो ना एमोटाइज यार। बट एक लाइन लिखी थी इस क्वेश्चन में कि हम एक पॉलिसी फॉलो करते कि हम फुल ईयर का एमोटाइजेशन लेंगे जिस साल आपने खरीदा है, in the year of acquisition, taking a full year amortization in the year of acquisition. मतलब जिस साल खरीदोगे उस साल पूरे साल का लेना एमोटाइजेशन, भले ही आपने अक्टूबर में खरीदा है कोई बात नहीं, पूरे बारह महीने का लेना एमोटाइजेशन। अब ये सही है गलत है? वैसे ही गलत है, बट पूछा नहीं आपसे सही गलत है, उसने बोला ये करना है, आपसे ऐसा बोला क्या कि comment on the policy of company? नहीं, उसने बोला कंपनी ये फॉलो कर रही है, तो भाई ने बोला करने का तो करने का, उस पर ज्ञान मत देकर आना, नहीं करना, ये नहीं करना है, वो नहीं करना है, तुम जो बोला वो करके आ जाना, बराबर। <coughs> तो मैंने बस वही किया, जो भी वैल्यूज एक्वायर किया, एक साल का एमोर्टाइजेशन माइनस किया, क्लोजिंग बैलेंस मिला उसको दिखा दिया। इसमें मैंने एक एक्स्ट्रा पार्ट भी डिस्कस किया प्रॉफिट एंड लॉस का, कि प्रॉफिट लॉस में क्या क्या आएगा। इस क्वेश्चन में रेवेन्यू का अमाउंट दे रखा है, फर्स्ट ईयर में आपने कितना रेवेन्यू कमाया तो वो आपकी इनकम साइड में आ जाएगा। अब जितना रेवेन्यू कमाओगे उसका टेन परसेंट एनुअल फी देना, ये भूल मत जाना, तो ये भी आ जाएगा, और एमोर्टाइजेशन आ जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, दैट्स इट, ठीक है। तो ये एक्स्ट्रा पार्ट है, बट फिर भी मैंने डिस्कस आपसे कर लिया था। उसके बाद और क्या है, अम, क्वेश्चन नंबर फाइव पढ़ लेना एक बार, कुछ है नहीं। सिक्स भी just read once, it is, it is simple. याद है मैंने आपको एक क्वेश्चन करवाया था, अ, जिधर अगर आपका कैश फ्लोज का एस्टिमेट चेंज हुआ तो एमोर्टाइजेशन चेंजेस प्रोस्पेक्टिवली, सेम है question six. If you want I will show it to you कैसा करना है क्वेश्चन सिक्स के अंदर। तो क्वेश्चन सिक्स में पता है कैसा था, अपने पास है ना पहले ज्ञान लिखना, ठीक है, दो तीन लाइन का, फिर अपने पास है ना ट्वेल्व हंड्रेड का पेटेंट था, इसकी लाइफ फाइव ईयर्स थी पहले, बट हमको नहीं फर्क पड़ता, हम तो कैश फ्लोज के एस्टिमेट में इसको एमोर्टाइज कर रहे थे। तो पहले तीन साल मैंने इसको एमोर्टाइज किया मस्त, बराबर। अब तीन साल के बाद ये मेरी वैल्यू बची, आइडियली लाइफ दो साल ही बचनी चाहिए थी, बट दो साल नहीं, उसने बोला एक साल से बढ़ गई, और वो सिक्स ईयर का कैश फ्लो भी दे रखा है आपको। तो अब जो बचा हुआ तीन सौ लाख है वो दो नहीं तीन साल में एमोर्टाइज होएगा in the revise cash flow का एस्टिमेट, ऐसा तो वो ध्यान रखना बस। तो एमोर्टाइजेशन निकालना सिखाता है, अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखना। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है, यह एक ब्रांड खरीदा है, मैंने एक ब्रांड के बारे में बात कही थी, अगर तुम ब्रांड सेल्फ जनरेट करोगे कांट रिकॉर्ड, बट परचेज है तो यू कैन रिकॉर्ड, और रिकॉर्ड करोगे तो एमोर्टाइज करना पड़ेगा। यहाँ कंपनी एमोर्टाइजेशन नहीं कर रहा है तो गलत कर रहा है, बता देना गलत किया भाई, एज पर ट्वेंटी ए एस ट्वेंटी सिक्स आपको टेन ईयर्स में एमोर्टाइज करना पड़ता है अगर कुछ नहीं बोला गया है तो, ठीक है, ध्यान रखना। उसके अलावा क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें पहला दूसरा और चौथा बड़ा सिंपल है, फटाफट बता दूं क्या बोला हुआ है। ट्वेंटी थ्री लैक्स अपन ने खर्चा किया फॉर डिफेंडिंग द पेटेंट, मतलब लीगल केस पे खर्चा किया अपन ने। लीगल केस पे जो खर्चे करते हो ना, एक होता है देखो रजिस्टर करने का खर्चा पेटेंट को, रजिस्टर वाला खर्चा you can capitalise, but suppose patent आप ही के पास था, अब किसी ने वो पेटेंट कॉपी वगैरह कर लिया आपका, तो आपने उसके ऊपर केस कर दिया और उस पर खर्चा लगा, तो वो सब्सिक्वेंट कॉस्ट से आपकी पेटेंट की लाइफ नहीं बढ़ रही है, तो वो जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में, वो कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं है, ध्यान रखना। उसके अलावा पब्लिसिटी और research वाला खर्चा प्रॉफिट एंड लॉस में जाना चाहिए। उसके अलावा एक और चीज़ है, ट्वेंटी फाइव लैक्स इंकर किया पास्ट थ्री ईयर्स में to develop a product, these expenses were charge to P N L, मतलब पिछले तीन सालों में आपने खर्चे किए वो research फेज वाले खर्चे थे, वो गए पी एन एल में। अब बिकॉज पी एन एल में क्यों गए, because it did not meet the criteria for capitalisation in the current year of approval. The कम, अच्छा करंट ईयर में अप्रूवल आ गया, अब कंपनी बोलता है जो पुराने खर्चे मैं उसको भी कैपिटलाइज करूंगा, नहीं चलेगा भाई, वो तभी तुमने डाला ना पीएनएल के अंदर, क्यों डाला पीएनएल में, तभी वो research फेज था, तो आप पुराने खर्चे को आज लाकर कैपिटलाइज नहीं कर सकते, वो गया पीएनएल में, हो गया उसका काम, ठीक है, क्योंकि वो उस समय के हिसाब से इट वाज research फेज, ठीक है, ध्यान रखना। उसके अलावा एडवर्टाइजिंग वाला खर्चा, मैंने बताया था ना, ट्रेनिंग का खर्चा, एडवर्टाइजिंग वाला खर्चा, स्टार्टअप वाला खर्चा, रीलोकेशन वाला खर्चा, research का खर्चा, मर जाओगे, मिट जाओगे, लुट जाओगे, लेकिन हमेशा जाएगा पीएनएल के अंदर। इन्होंने वही बोला हमने पीएनएल में ट्रांसफर किया है, तो बोलना सही किया, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। तो बस ये चार चीज कंपनी ने फॉलो की थी, कमेंट करना था सही किया गलत किया है, ओके। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन, बढ़िया क्वेश्चन सुनो क्या बोलता है। सॉफ्टवेयर एक्वायर किया, बाहर से एक्वायर किया, तो पाउंड्स में दे रखा है, अपने को पाउंड्स रुपीस में चाहिए, तो कैसे करोगे? इतने में एक्वायर किया, कन्वर्जन रेट दे रखी है और ट्रेड डिस्काउंट मिला है टू पॉइंट फाइव परसेंट का, तो आप कैसे करोगे? सबसे पहले <coughs> परचेज प्राइस लिखो, ट्रेड डिस्काउंट माइनस करो, उसको कन्वर्ट करो रुपीस में, तो इनटू कन्वर्जन रेट जो भी दिया है वो तो रुपीस में मिल जाएगा आपको। अब आपको बोला इंपोर्ट ड्यूटी टेन परसेंट, तो इस ट्रेड डिस्काउंट के बाद वाले वैल्यू पे इंपोर्ट ड्यूटी लगेगा टेन परसेंट का। फिर लगा एडिशनल इंपोर्ट ड्यूटी। अब ये जो एडिशनल इंपोर्ट ड्यूटी है ये सिर्फ परचेज प्राइस पे नहीं लगता है, ये purchase price plus import duty जो है उस पे लगता है एडिशनल इंपोर्ट ड्यूटी, ध्यान रखना ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये वाला part is important, okay okay sir. उसके बाद आपने खर्चा किया इंस्टॉलेशन का और प्रोफेशनल फीस कैपिटलाइज होएगा कर देना। अब इसमें एक और चीज़ इंपॉर्टेंट ये है कि इसमें एंट्री टैक्स है टू परसेंट का रिकवरेबल, रिकवरेबल टैक्स अपन कभी भी कंसिडर नहीं करते हैं, तो उसको ऐड मत करना कॉस्ट में। और मैंने एक और अजम्पशन लिया हुआ है कि वन लाख फिफ्टी में ये टू परसेंट इंक्लूडेड नहीं है, मतलब this one lakh fifty is excluding the tax amount, ठीक है। तो मैं उसको माइनस वगैरह भी नहीं कर रहा हूँ, मतलब मैं कंप्लीटली इसको इग्नोर कर रहा हूँ, ठीक है, ध्यान रखना। चलो उसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन, मस्त क्वेश्चन है, फटाफट से देख लो क्या बोलता है। बोलता है हमने खर्चा इंकर किया एट्टी लैक्स का, ओके। अब उसमें से हमने हमारा इनटेंजिबल कब रिकग्नाइज करना है? फर्स्ट नवंबर से, मतलब फर्स्ट नवंबर के बाद से डेवलपमेंट फेज शुरू हुआ है। फर्स्ट नवंबर के पहले का खर्चा आपका था फोर्टी टू लैक्स। तो अब मैंने पता है प्यारे से बनानी टाइमलाइन कि देखो ये मैंने चालू किया काम, नवंबर तक कितना खर्चा हुआ है फोर्टी टू, ये जाएगा research में, तो आउट ऑफ एट्टी फोर्टी टू research में गया, तो बचा हुआ आप डेवलपमेंट फेज में इंकर करोगे thirty eight lakhs, you can capitalise, ठीक है। उसके बाद एक बार डेवलपमेंट फेज शुरू हुआ तो डेवलपमेंट फेज चलता रहेगा। तो वो बोलता है हमने उसके बाद नाइन्टी लैक्स और इंकर किया, तो वो भी आपने डेवलपमेंट फेज में इंकर किया रहेगा, तो ये नाइन थर्टी एट और नाइन्टी आप दोनों कैपिटलाइज करोगे, ठीक है। उसके बाद आपको दिया हुआ रिकवरेबल अमाउंट, रिकवरेबल अमाउंट दिया तो क्या करना है, इंपेयरमेंट टेस्टिंग करनी है। और रिकवरेबल अमाउंट कब दिया हुआ है, थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी में दिया हुआ आपको रिकवरेबल अमाउंट, जो भी आपको एटी टू लैक्स दिया हुआ है। तो सॉल्व कैसे करेंगे, तो मैंने क्या बताया, सबसे पहले थोड़ा ज्ञान देकर आना, मैंने ज्ञान दिया हुआ है research डेवलपमेंट फेज के बारे में, ठीक है। फिर मैंने बोला जितना खर्चा अपन research फेज में किया पीएनएल में जाएगा, डेवलपमेंट फेज वाला खर्चा कैपिटलाइज, ये हो गया प्रीवियस ईयर का। फिर करंट ईयर में इतना अपन ने कैपिटलाइज किया था, इतना और खर्चा किया डेवलपमेंट फेज में, तो टोटल कैरिंग अमाउंट ये हो जाएगा। फिर रिकवरेबल 82 दे रखा है, अब बुद्धि लगाओ, कैरिंग अमाउंट ज्यादा है लेकिन उतना रिकवरी नहीं कर पाओगे, तो लॉस हो गया, इंपेयरमेंट लॉस कहाँ जाएगा, पीएनएल के अंदर। अब एक बार आपने लॉस बुक किया तो आपके असेट की कैरिंग अमाउंट 128 नहीं रहेगी, बिकॉज 128 थी, फिर आपने उसको गिरा दिया 46 लाख से, तो इतने बचेगा 82 लाख कैरिंग अमाउंट बचेगा आपका, ध्यान रखना, ठीक है। That's it. Question number four तो हम कर चुके हैं। उसके बाद मेरे ख्याल से और कुछ बचता नहीं है, इसी बात पे आपका रिवीजन हो जाता है खत्म।
ध्यान रखना, जब आपने यहाँ तक रिवीजन देखा है तो there will be two outcomes of this revision. या तो रिवीजन देख के आपको जो पॉइंट याद आया, ब्रिलियंट, कोई दिक्कत ही नहीं है। कुछ ऐसे पॉइंट्स होंगे जो मैंने रिवाइज करा है फिर भी आपको याद नहीं आएंगे, दैट इज ओके, बस मार्क करना। जैसे रिवीजन वीडियो खत्म हो उस पॉइंट्स को फटाफट से एक बार रिवाइज करना खुद से अकेले में बैठ के, आपको एकदम मस्त फील होएगा। प्रैक्टिस कर लेना, काम बन जाएगा। उसके अलावा रिवीजन वीडियो देखने से आप पास नहीं होगे, रिवीजन वीडियो से चीज़ें रिकॉल होती है, रिवाइज होती है। Self practice is going to be the key to clear any exam, वो भी ध्यान रखना, ठीक है। तो इसी बात पे सेशन करता हूँ समाप्त। आई होप आपको मजा आया रहेगा। अच्छा लगा तो कमेंट जरूर करके बताना और दोस्तों को भी शेयर करना भाई कि एक अच्छा रिवीजन है, देख सकते हो आप लोग, ठीक है। अच्छा लगा तो ही शेयर करना, ओके। तो इसी बात पे लेता हूँ अलविदा। शुक्रिया everyone, thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.